नमस्तु भ्यम दर्शेकों जै माता दी कैसी हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे दर्शेकों 29 सितंबर नवरात्री का चौथा दिन चतूरती दिथी और विनायक चतूरती पर यदि आप भगवान गणीश की क्रपा पाना चाहते हैं तो एक विशेश उपाय आप अवश्य ही करिएगा जिससे आपकी हर मनुकामना पूर्ण होगी साथ ही भगवान गणीश का आशिरवात प्राप्त होगा और माता भी आपसी प्रसन्य होंगी क्या करना है आपको सबसे पहले सो सुबह इसना नादी से निर्वित्र होकर मातारानी का आपको पूजन करना है चोथे दिवस के पूजन में आपको मिठाई का भूग लगाना है कोई भी सफेद रंग की मिठाई का भूग लगा सकते हैं दूस्य से बनी हुई मिठाई हो तो अति उत्तम होगा साथ ही आपको मातारानी के समक्ष 9 दीपक अवश्य ही जलाना है और लाल चुनरी उन्हें अरपित करें इसी के साथ में भगवान गणेश को आप 21 दुरबा अरपित करें और साथ में 41 दाने चने की दाल के जो दाने होते हैं वह दाने आपको अरपित करने हैं और अपनी मनो कामना को कहना है ग्यारह बार ओं गन गन पतहे नमा मंत्र का आप जाब करें और जै मातादी कहें आपकी कामना अवश्य ही पूर्ण होगी श्री शिवाय नमस्तो भ्यम दर्शको मैं आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तो भ्यम हर हर महादेव जै मातादी जै मालचमी अवश्य लिखेगा और चैनल पर यदि पहली बार आए हैं या मेरी आवास को आप पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को तुरंती सब्सक्राइब कर लीजे, बैल आइकन को प्रस करके औल पर क्लिक कर दीजे, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचेगा, श्री शिवाय नमस्तो भ्यम दर्शकों, हर हर महादेव जय माता दी, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, श्री शिवाय नमस्तो भ्यम दर्शकों, जय माता दी, धन्यवाद दर्शकों.